सभी छात्रों को नमस्कार करते हुए आज हम चर्चा करेंगे कक्षा छः से रुचिरा भागवन चैप्टर नंबर फोर्टीन चतुर्दश पाठ। इस पाठ को आरंभ करने से पहले मैं प्रत्येक छात्रों का अभिनंदन करना चाहती हूँ। आज हम चर्चा करेंगे अह, आह, च। इस पाठ का नाम है अह, आह, च। अह यानी अरे, आह यानी आह, च यानी और। जब कभी भी हमें कष्ट या चोट लगती है या किसी भी प्रकार की पीड़ा पहुँचती है तो हम इन शब्दों का प्रयोग करते हैं। यह जो लेसन है, यह जो पाठ है, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इसकी जो शिक्षा है, वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसमें मालिक और नौकर की बात कही गई है। चलिए हम चैप्टर स्टार्ट करके इस कहानी को सुनते हैं। अजीज सरल परिश्रमी च आसीत। एक अजीज नाम का बच्चा रहता है, वह बहुत ही सरल और परिश्रमी था। सह स्वामिन एव सेवायाम लीन आसीत। सह मतलब वह अपने स्वामी जो उसका मालिक था उसकी सेवा में लीन रहता था, मतलब लगा रहता था। आसीत का प्रयोग था के लिए किया जाता है। जो लड़का था अजीज, वह अपनी मालिक की सेवा में हमेशा लगा रहता था। एकदा सह गृहम गंतुम अवकाशम वाच्छति। एक बार वह गृह मतलब घर, गंतुम मतलब जाने के लिए, अवकाश यानी छुट्टियां, वाच्छति मतलब मांगता है। एक बार वह अपने घर जाने के लिए अपने मालिक से छुट्टियां मांगता है। स्वामी चतुर आसीत, जो उसका मालिक रहता है वो बहुत ही चालाक, चतुर यानी चालाक था। सह चिंतयति, वह सोचता है। कौन सोचता है? मालिक सोचता है। अजीज इव न को अपि अन्य कार्य कुशल। अजीज जैसा अजीज है, ईव न, ईव मतलब इसके जैसा, न यानी नहीं, को अपि मतलब कोई भी, अन्य यानी दूसरा, कार्यकुशल नहीं है। इसके जैसा कार्यकुशल कोई और नहीं है। ऐसा अवकाशस्य अपि वेतनम ग्रहीष्यति। एसस मतलब यह जो है, इसको मैं अवकाश और वेतन मुझे दोनों चीजें देना पड़ेगा। एव चिंतयित्वा स्वामी कथयति, ऐसा सोच करके जो उसका मालिक रहता है अजीज का, वह कहता है, कथयति मतलब कहना। अहम तुभ्यम अवकाशस्य वेतनस्य च सर्वधनम दास्यामि। अहम मतलब मैं, तुमको, तुभ्यम मतलब तुमको, अवकाशस्य मतलब छुट्टी, वेतन मतलब पेमेंट या तनख्वाह भी कह सकते हो। आपको मैं छुट्टी और पेमेंट दोनों देने के लिए तैयार हूँ। सर्वधनम दास्यति, दोनों धन देने के लिए मैं तैयार हूँ। परम एतदर्थ, परम यानी लेकिन, एतदर्थ मतलब इसके लिए, मैं आपको दोनों चीज़ें देने के लिए रेडी हूँ, लेकिन इस कार्य के लिए त्वम वास्तुदयम, त्वम मतलब तुम, वास्तु मतलब वस्तु मतलब थिंग्स जो होते हैं, वस्तुद्वयम मतलब दो चीज़ों को आने मतलब लाना पड़ेगा। इस कार्य के लिए आपको दो चीज़ों को लाना पड़ेगा। वह चीज़ें कौन कौन सी थी? अह, आह, च इति। अह और आह, ऐसी दो चीज़ों को आपको लाके मुझे देना पड़ेगा। अभी क्या करेंगे, अब हम यहाँ से लेकर के यहाँ तक के पैराग्राफ को देखेंगे। एतत् श्रुत्वा अजीज वस्तुद्वयम आनेतुम निर्गच्छति। ऐसा सुन करके अजीज वस्तु को लाने के लिए निकल पड़ता है। स इतस्ततः परिभ्रमति, वह यहाँ वहाँ भ्रमण करने लगता है। जनान पृच्छति, लोगों से पूछने लगता है। आकाशम पश्यति, आकाश पर देखने लगता है। धराम प्रार्थयति, और धरती माता से प्रार्थना करने लगता है। परम सफलताम न प्राप्त होती, फिर भी उसे सफलता प्राप्त नहीं होती है। चिंतयति, वह सोचने लगता है। परिश्रमस्य धनम सह न प्राप्स्यति, परिश्रम से कमाया हुआ धन मुझे नहीं प्राप्त होगा। कुत्र चित्र एका वृद्धा मिलती, कुछ समय के बाद उसे एक वृद्ध महिला मिलती है। सह ताम सर्वा व्यथाम श्रावयति, वह उससे सभी व्यथा सारी कहानियाँ सुनाता है। कौन? अजीज उस महिला से सारी व्यथा को अपनी सुनाता है। चिंतयति अजीज, अब बता रहा है इसमें कि जब महिला को सारी व्यथा सुनाता है कि मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ था। अब हम देखेंगे इसमें पैराग्राफ, यहाँ से हमारा पैराग्राफ अब स्टार्ट होगा। सह ताम सर्वा व्यथाम श्रावयति, और सभी बातों को सुन करके वह महिला क्या करती है? सा विचारयति, वह विचार करती है। स्वामी अजीजाय धनम दातुम न इच्छति, लगता है कि जो अजीज का स्वामी है वह उसे धन देने की इच्छा नहीं रखता है या उसे धन देना नहीं चाहता है। सा तम कथयति, तब वह कहती है, किससे? अजीज से कहती है। अहम तुभ्यम वस्तुद्वयम ददामि, मैं तुम्हें वह दो वस्तुएं दूंगी। किसको? अजीज को। परम द्वयम एवं बहुमूल्य वर्तते, वह दो वस्तुएं जो है वह बहुत ही बहुमूल्य है। प्रसन्न स, और प्रसन्न होकर जब वो कहती है महिला कि मैं वो दो वस्तुएं तुमको दूंगी, तो वह प्रसन्न होकर के क्या करता है अजीज कि मालिक के पास जाता है। अब हम यहाँ से लेकर के यहाँ तक के पैराग्राफ को देखेंगे।
प्रसन्न स स्वामिनः समीपे आगच्छति। वह प्रसन्न होकर अपने मालिक के समीप आता है। अजीजम दृष्ट्वा स्वामी चकित भवति। अजीज को देख करके उसका मालिक चकित हो जाता है। स्वामी शनैः शनैः पेटिकाम उद्घाटयति। स्वामी जो उसका मालिक होता है, वह धीरे धीरे पेटिकाम मतलब जो बॉक्स होते हैं उसको खोलने लगता है। पेटिकायाम लघु पात्र द्वयम आसीत। पेटिका में लघु यानी छोटे पात्र मतलब दूसरा बॉक्स, पात्र मतलब बर्तन कहे जाते हैं। यहाँ पे बॉक्स की बात कही गई है। उस पेटी के अंदर दूसरे भी पेटी थी। प्रथम सह एकम लघु पात्रम उद्घाटयति। सबसे पहले वह छोटे वाले पात्र को उद्घाटित मतलब खोलता है। सहसा एकाम मधुमक्षिका निर्गच्छति। और अचानक क्या देखता है कि उस बॉक्स में से एक मधुमक्खी निकलती है। तस्य च हस्तम दसती, और वह निकल करके उसके हाथ में डंक मारती है या डस लेती है। स्वामी उच्च वदति, और स्वामी जो रहता है उसका मालिक रहता है किसका? अजीज का। वह ऊँची आवाज में वदति मतलब बोलता है। अह। फिर नेक्स्ट क्या होता है? द्वितीयम लघु पात्रम उद्घाटयति। फिर जब दूसरा बॉक्स खोलता है, एकाम अन्या मक्षिका निर्गच्छति, तब उसमें से दूसरी मक्षिका निकलती है, दूसरी मधुमक्खी उसमें से निकलती है। सह ललाटे दसती, और वह उसके फोरहेड यानी ललाट पे डंक मारती है या डस लेती है। पीड़ित सह अति उच्च चित्त करोति आह इति, और वह पीड़ित कौन? मालिक, जो पीड़ा से व्याकुल होता है, वह ऊँची आवाज में चित्कार मतलब आवाज निकालता है, आह। वह अह और आह ऐसे दोनों आवाज को उसका मालिक निकालता है। किसका? अजीज का मालिक। अजीज सफल आसीत, और इस प्रकार से अजीज क्या होता है? सफल हो जाता है। स्वामी तस्मै अवकाशस्य वेतनस्य च पूर्ण धनम धनम ददाति, और इस तरह से वह उसका जो मालिक रहता है वह उसे पूरी धन और पूरी छुट्टियाँ उसे प्रदान कर देता है, किसी अजीज को। और इस तरह से यह चैप्टर आपका कंप्लीट हुआ, चैप्टर नंबर फोर्टीन। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों को यह चैप्टर समझ में आया होगा, और इस चैप्टर से रिलेटेड आपको जो भी शिक्षा या मोरल समझ में यदि आया होगा तो आप प्लीज़ उसे कमेंट बॉक्स में डालिएगा। धन्यवाद।